हाईलो गूड मॉर्णिंग आज का ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है सुबा का छो बजरा है और तारीक है आज 27 और आज का दिन इटा जो राने वाला काम सुरू होगा आज घर में इटा वाला सारा काम स्टार्ट होने जा रहा है और देखते आगे का ब्लॉग में क्या हो तो गाइस सुबा सुबा उड़ते ही देखा कि मम्मी यहां पर गेहु सुखा रही है कल ही पापा रासन से गेहु लेकर आये थे हम लोग पांच आतनी है घर में तो 15 kg लगवग आता है और मम्मी उसको धो दो कर सुखा रही है कि इसका ही आटा पिसाया जाएगा और हम होगा अब यह पूरा सुक कर मजबूत हो चुका है पिलिंस को पुरा एक दाव मस्त बढ़ाए गया अब इस पर हीटा जोड़ा जाएगा और उस स्पेस तक हम लोग पहुंचेंगे जितना उच्छा हम लोग का वहां से घर सुरू होगा चलिए का इस देखते हैं गाइस अ लेवलिंग कर रहा है कि कितना उचा तक उसमें तार बांद दिया जा रहा है और जैसा कि आज इटा का काम सुरू होने वाला है तो इटा सब आना सुरू हो गया है साथी साथ एक बहुत ही दुख बड़ा कबर है कि हमारा घर के वहां पर लगबग 200 इटा चूरी हो गया है इसलिए आज रात को पापा यहां पर सोने जा रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं इटा जोडने वाला काम सुरू हो चुका है यहां पर तीन-तीन मिस्त्री अंकर लग चुके हैं तीनों मिलकर इटा जोड रहा है और यहां पर साथी साथ यहां पर रविस भरा जा रहा है य यहां के रखा जा रहा है तैयार हो गए हैं बैंक जा रहा है कुछ पैसा निकालना है बैंक में जाकर चलते हैं तो गाइस देख सकते हैं हम लोग पहुंच गए हैं और देखते ही आपको पता चलिया हुआ कि का ब्रांच है दुर्गापूर बीजोन का ब्रांच जो की हेल सेंटर के पास आता आप लोग देख सकते चारों तरफ यह दुकान सब है और हम लोग बैंक के तरफ जाएंगे यह बैंक का परिसर है यहां से हम लोग भीतर आये हैं और यहीं पर एटियम भी है हाँ यह यह उन् वेजिक के कारण ऐटियम का सीन आपको नहीं दिखा सकते हैं तो गाइस जैशा देख सकते हैं पैसा निकाल लिया warm झरी है हैं मिस्तिरी भाइका घृचा क्का हो मोरी सब वो हो खा रहा है थक गया है तो गाइस देख सकते हैं इधर दो तरफ दिवाल जुड़ चुका है और बाकी साइड बाकी है तो गाइस आज का व्लॉग यहीं खतम करते हैं यहां पे सिमेंट बचा है मिलाकर खतम कर दिया जाएगा तो मिलते हैं नेक्स व्लॉग में अगर वीडियो अच्छा